पहला महिला हेल्प्टेस और पॉक्सो एड एक्ट के अंतर्गत की गई कारवाई दूसरा इस पीडी ट्रायल के अंतर्गत हमारी उपलगतियां और तीसरा रहेगा कि हमारे हाल के दिनों में अपराद कर्मियों नक्सलियों और अन्य सक्रिय गिरोहों के विरुद जो सबसे पहले मैं महिला हेल्प्टेस की बात लेता हूं जैसा कि आप लोगों को जानकारी है विहार पुलिस लगातार जन उपयोगी कारवाई कर रही है और उसके तहट राजसरकार के दिसाने देश में महिलाओं के उत्थान सरक्षन और उनके वृद्ध होने वाले देश उनके पुनरवास सुरक्षा आज्ञी विष्यों पर राज की पुलिस द्यार प्रते इस तरह पर सकारात्म कर वाई की जारे है विशेश कर महिला श्रशक्ती करण महिलाओं के उत्थान तथा पीड़ित महिलाओं को थाना पर जाने में किसी प्रकार की समस्या नहों उसकी दिशा में बिहार पुलिस के द्वारा लगतार कारवाई की जा रही है। जैसा कि आप लोगों को ग्यात है, 26 फरवरी 2023 को इस वर्ष बिहार पुलिस दिवस के आउसर पर मानिय मुखमंत्री बिहार के द्वारा विदिवत महिला हेल्प डेस्क का राज इस तर पर उत्रामिन किया गया है। आज जो अधितन इस्तिती है मैं उसके बारे में आपको बात रखता हूँ। राज के अब तक प्रथम चरण में 500 और दुतिय चरण में 300 अर्थात कुल 850 थानों में महिला हेल्प डेस्क की स्थाफ में पूर्ण कर ली गई। इन 850 महिला हेल्प डेस्क में जो प्रतेक थानों में कार रख हैं 475 महिला सम इंस्पेक्टर या महिला ASI यानि महिला पुलिस आफिसर हैं और 1982 महिला पुलिस कर्मी इन हेल्प डेस्क पर प्रतिनुक था सभी प्रतिनिक पदादिकारी और कर्मियों को विशेस प्रसिच्छन दिया गया है और इस सम्बंदित विश्यों के निश्पादन हेतू फर्स्ट कॉंटेक्ट पॉइंट के रूप में राज के थानों में महिला हल्प डेस्की स्थापना की गई है जो लगतार कारवरत है इन महिला हल्प डेस्क पर तमाम राज की महिलाएं निसंकोच पहुँचकर अपनी शिकायतें दर्ज करा रहे हैं इसका उधारन मैं दे रहा हूँ अभी तक जब शेश्ट अपना हुई है पुर्थम चरण की और दूसरे चरण की 19,606 महिलाएं अपनी महिलाओं को लेकर महिला हल्प डेस्क में जा चुकी है जिसमें से 5,382 मामलों में प्राथमिकी दर्जकर अंसंधान भी शुरू कर दिया गया 1314 मामलों को अन्य विभागों के पास अलसारित किया गया है क्योंकि मैला हेल्प टेक्स में अन्य विभागों से सम्मंदित समस्याओं को ले करके भी मैलाएं थानों में आ रही 12,970 मामलों में नौन कोग और अन्य कानूनी रूप से देखते हुए निरुधात्मक कारवाई भी पुलिस के द्वारा कर दी गई इसके अलावा ये सभी थानों में 850 थानों में कार रहत हैं इसके अलावा पुलिस मुख्याले के इस्तर पर महिला परामर्श केंद की शुरुआत की गई इसका मुख उदेश घरेलू हिंसा और महिला प्रताना से पीडित महिलाओं के लिए परामर्श केंद के रूप में कार करना है यह परामर्श केंद राज पुलिस मुख्याले में महिला विकास निगम भिहासरकाद और जिला विदिक सेवा प्राधिकाद किस द्वारा प्रतिनुप परामर्शियों के द्वारा सफल रूप से संचारित किया जा रहा है मैं आपको बताना चाहरा हूँ कि किस तरह की ट्रेनिंग हम अपने महिला सुरच्छा से सम्मंजित विश्यों पर पुलिस पदादिकारियों को दे रहे हैं महिला सुरच्छा से सम्मंजित फाइव डे इस्पेशल ट्रेनिंग के छे कोर्स चलाए गए और सभी रेंज में जा करके सभी कांड के जो अनसंदानक हैं उनको इस्पेशल ट्रेनिंग दे लिए इसमें महिलाओं के वरुद साइवर अपराद यौन अपराद में साच संकलन इसके अलाबा महिलाओं के वरुद अपराद इंसा बलातकार के कांड की शीगर उद्बेदनेतु विशेश किट बनाई गई है जिसको 146 अनुमंडल पुलिस पदादिकारी एवं अनडीस्पी को इसमें ट्रेनिंग दी गई सभी जिलों के नुडल पदादिकारी और क्राइम ब्राँच टीम प्रभारी को महिलाओं के वुरुद होने वाले अपरादों से संब्दित रज्यानिक अमसंदान, पॉक्सो एक्ट, जेजे एक्ट, अन एक्ट के प्रभावी किर्यान्वन हैत्र प्रजिस्चन दे दिया ग वर्स 2021 और 2022 के पूरे आकड़े हैं और वर्स 2023 के मई महतक के आकड़े प्रतिवेदित कांड, पॉक्सो एक्ट से संब्दित कांडों की संख्या, 2021 में 1508, 2022 में 1794 और 2023 के मई मान 789, 779 कांड प्रतिवेदित हुए इसमें हम लोगों ने कई सारे मामलों में आरुपत समर्पित कर दिया, वर्स 2021 में 1263, 2022 में 1552 और 2023 के मई मान तक 693 कांडों में हमने आरुपत भी समर्पित कर दिया मुआबजा है तो बेज़े रहे प्रस्ता हो, इसमें एक्ट के अंसार मुआबजा दिये जाने का जो प्राउखधान है, उसमें वर्स 2021 में 995, वर्स 2022 में 889 और 2023 के मई मान तक 299 मामलों में हमने मुआबजा का प्रत्ता होगी, बेजा गया है, अब ये सच्छम प्राजिका में प्रेस वारता के दूसरे चरण में, वर्स 2023 की पर्थम चमाही में बिहार पॉलिस द्वारा, इस्पीरिट ट्रायल के अंतरगत, अपराज कर्मियों को लगातार सजा ब्रद्धी करते हुए, अधिक से अधिक लोगों को दोश दिकी जा रही है, इसका सारांश में आकड कांडों में, मतलब यह 2023 के पर्थम 6 महने का आकड़ा है, जन्वरी से लेके जून तक, इन 6 महनों में, 2098 कांडों में, 4114 अभ्युक्तों को सजा कराई गई, दो अभ्युक्तों को फांसी की सजा, 480 अभ्युक्तों को आज इवन कारवास, 379 को 10 वर्स या उससे अधिक की स 485 अभ्युक्तों की दोश दी हुई है, बलातकार के 143 कांडों में, 144 अभ्युक्तों की गिरफ्तारी हुई है, कुल सजा जैसे आपको बता दिया, 4114 है, मैं अगर आम सेक्ट की बात करूं, तो 193 कांडों में, 241 अभ्युक्तों को आम सेक्ट में सजा दिलाई गई, हत्य के 204 कांडों में 489 अभ्युक्तों को सजा सुनाई गई डगैती के 6 कांडों में 6 अभ्युक्तों को सजा सुनाई गई लूट के 34 मामलों में 48 अभ्युक्तों को और अफरन के 24 मामलों में 32 अभ्युक्तों को सजा सुनाई गई है आप देख सकते हैं कि कुल 4114 अभ्युक्तों को नियाले से सजा दिलाने में अभ्यूजन को सफत्त अपराप्त हुई जो अगर हम जुर्माना और बाकी जो कोड की प्रोसेस है उसको छोड़ दें अपराद कर्मियों को जो दोश सिद्ध कराएं तो उसमें जो जिले हैं जहां सबसे ज़्यादा दोश सिद्ध हुए हैं प बगशर में 162 और अंगावाद में 177 यह टॉप 5 डिस्टिक्स हैं जिसमें अभ्यूक्तों को सजा सुनाई गई है करगहर थाना रोतास के कांट संख्या 88 और भी 09 में 376-302 का केश था यानि बलाकारो और हत्या का कांट इसमें अभ्यूक्त शाहिद कुमृत दंड की सजा स मेरा थाना गोजपुर कांट संख्या 24-15 में विस्पोटा का दिनियम था और भी अन्ने 302 और 307 लगा था जैसा आप लोगों को नाम से पता चलेगा अभ्यूक्त लंबू उन्ना कर जो जेल में भी बहुत दिनों तक था उसको फासी की सजा सुनाई के नगर पूनिया थान थाना कांट संख्या 39-13 में 35 अभ्यूक्तों को आजिवन कारावास की सजा सुनाई गई महिला थाना कैमूर कांट संख्या 82-19 में यह बलातकार का कांट था इसमें मुहमद शहनवास सिकंदर अंसारी को 35-35 वर्स कारावास की सजा इस कार्ण में अभ्यूक्तों के दोरा अपरण कर पीटता के साथ गैंग रेप किया गया था दोनों अभ्यूक्तों को माननी नहाले दोरा 35-35 वर्स की सजा सुनाई गई प्रेस वारता के तीसरे चरण में में गत दिनों इनामी नकसली अपराद कर्मियों कोजे में संचिप जिलावार ब्योरा रखोंगा औरंगाबाद में बिहार STF जारखन पुलिस और केंदरी एजनसी का जॉइंट ऑपरेशन हुआ इस जॉइंट ऑपरेशन में जारखन सरकार द्वारा 25 लाख रुपए के इनामी नाई ए भारत सरकार द्वारा 5 लाख रुपए के गोशित इनामी बाकपा माववादी के बिहार जारखन इस्पेशल एरिया कमेंटी के सदस कुख्याद नकसली विरिंदर यादव उर्फ सौरब जी उर्फ मरकस बाबा पेसर जगदीश यादव उर्फ मास्टर को जो जिला और अंगाबाद के रहने वालें को ग्रफतार किया गया सारान के माजी थाना में बिहार स्टीफ की विशेश ट्रीम पिरवारा पचास हजार के गोशित इनामी कोख्याद वांचित अपराद करवी विक्की आदव को दार्जलिंग पश्चिम बंगाल के प्रधान नगर थाना चेट से चापमारी कर गरफतार किया गया इस व्यक्ति के द्वारा फरवड़ी 2023 में मुबारख पुर गाओं में जो अभी वेटना हुई थी फरवड़ी में दो व्यक्तियों कोई पीट पीट कर जगन हत्या कर दी थी जिसके करण विदी बेवस्ता की भी समस्या उत्पन हुई थी जिसको बाद में रिप्टाया गय रोतास के बगहला थाना में कुख्यात वांचित अपरादी एवं हत्या कांड के आरोपी 50,000 के इनामी मुन्ना सिंग और वसिस सिंग को गरपतार किया गया यह 2021 के बगहला थाना अंतरकत किस्ट बिहारी उपादिया हत्या कांड में वांचित थे और इनके वरुद में भी आधा दर्जन से दिक कांड दर्ज होने की सूचना भागलपूर के बरारी थाना में तीन कुख्यात अपराद कर्मी को गरतार किया गया इन अपराद कर्मियों में एक कपिल कुमार यादव है जिसके वरुद में साथ कांड एक मिथुन यादव और लंगडा जिसके प्रेटर छोड़ी के दो कांड दर्ज हो गया के रामपुर थाना में तेरा कांडों में कुख्यात अपराद कर्मी प्रेम यादव जो कई कांडों में सलिप था कई चल रहा था और हाल ही में उसने पांच लाराद रुपए की रंगडारी अपने स्योग्यों के साथ मिलकर म मुतिहारी जिला में ICI-CIA बैंक में लूट की गटना हुई थी उसका उद्वेदन किया गया और लूटी गई राश्री के साथ अपराद कर्मी सिवान जिला से करफ़तार किये थी सिवान जिला के कुख्यात अपराद कर्मी सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् गटना मुट्यारे में की थी और ग्रफ्तारी इनकी सीवान में हुई इनके पास से दो देशी पिस्तॉल इसमें मैकजीन लगा हुआ है जिंदा कर्तूस नकद छे लाख पंद्रह हजार रुपए चरस और मोटसाइकल भी वरामत की गई 26 सारी 22 जून को ही मुतिहरी जिला के डुमरा थाना शेर्थ में करीब 18 लाख रुपए की लूट की रटना हुई थी इसमें से लगवग 6 लाख रुपए की पुलिस के दारा रिकावरी इन अपराद कर्में से तरली गई है इन से गहां पूस्ताज करा आगे हम दो कारवाई कर अवैद हत्यारों के विरुस जैसा हमने आपको बताया है लगातार बिहार पुलिस कारवाई कर रही है और अवैद हत्यारों की ससमय बरामदगी से आगे होने वाले बहुत सारे अपराद को पुलिस रोक रही है लखी सराय के मिलनी चौप थाना में मीनी गन फैक्टरी का उ इसमें छे अर्द निर्मित पिस्तौल देशी कटा समय पांच अपराद कर्मी राम बालक बिंद फिलेशोर बिंद मुकेश साव प्रदीप शर्मा अशोग को गिरफतार कर लिया गया इसमें बहुत सारे अस्त बनाने के आउजार और पुरी मिनी गन फैक्टरी को हमने उद वेजित करके पांच अविक्तों को गिरफतार किया दूसरी उपलब्दी में हुलास का इस्थाना जहानाबाद में सफेद रंग के स्कॉर्पियो वाहन में कुछ अपरादी हथियार लेकर गया रहें इस पर स्टीप के दोरा चेस किया गया तलाशी ली गई तो उसमें पां चार तसकर बबलू यादो को चार साहियोग्यों के साथ हमने गरफतार कर लिया और इनकी निशान देही पर देखिए पुलिस ने जब इनको गरफतार किया पूस्ताच की तो पूस्ताच में जो बात आगया इसके बाद हमने फिर फॉलो अप किया उसके बाद ये गरफतार हुई है जहानाबाद के हुलास गंज जो कि सीमा वर्थी शेत्र है फिर गया के बेला गंज में इनकी बताय अंसार चापमारी की गई इनके निशान देही पर तो उसमें चापमारी कर एक मिनिगन फैक्टरी का उद्वेदन किया गया है जिसमें तीन देशी पिस्तॉल दो सिक सरे जिंदा कार्दूस दो खोका साथ अन हथियार बनाने के उपर रोगा हमने परामद किया तो आप समझ सकते हैं कि पुलिस प्रोएक्टिव पुलिसिंग कर रही है अपराद कर्मियों को अपराद करने से पहले रोक रही है हथियारों को बनने से पहले रोक रही है लगात करना हो इसके लिए 850 स्थानों में महिला हेल्फ डेस्क विजिवर्ट प्राडम हो गया इसकी विस्तर जान चाली आपको यह थी थी आशिर्वाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशिर्वाद रोस वैली जिसमें है प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर